हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा CBC TEST KYA HOTA HAI, ये टेस्ट क्यों कराया जाता है, CBC में कौन-कौन से टेस्ट आते हैं, नॉर्मल रेंज क्या होती है, रिपोर्ट आने में कितना वक्त लगता है और साथ ही इसके प्राइस के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर वन, CBC TEST KYA HOTA HAI। CBC TEST का full form complete blood count test होता है। CBC को हिंदी में पूर्ण रक्त गणना नाम से भी जाना जाता है। इस टेस्ट को HEMOGRAM TEST नाम से भी जाना जाता है। CBC यानी Complete Blood Count Test सबसे ज़्यादा कराए जाने वाली जांचों में से एक है। व्यक्ति को किसी प्रकार की परेशानी होती है तो डॉक्टर्स परेशानी समझने के बाद जो जांच लिखते हैं उनमें 90% केसेस में CBC TEST इंक्लूड होता है। ये एक आसान और बहुत ही आम टेस्ट होता है। नंबर टू, CBC TEST KYU KARAYA JATA HAI। CBC complete blood count test ये कई सारी बीमारियों का पता लगाने के लिए कराया जा सकता है, जैसे किसी तरह का इन्फेक्शन हो गया है या शरीर में सूजन है, खून की कमी है, cancer है या blood cancer है जिसे leukemia कहते हैं, या फिर कोई autoimmune disease है। autoimmune disease क्या होता है? हमारे शरीर में रोगों से लड़ने की क्षमता होती है, वो हमारे अगेंस्ट में काम करने लगती है, जिससे कई सारी बीमारियां हो सकती हैं। हमारे शरीर में लगभग साढ़े पाँच लीटर तक खून होता है। नंबर थ्री, CBC में कौन-कौन से टेस्ट आते हैं? Parameters of CBC complete blood count test. HB haemoglobin, TLC total leucocytes count, इसे डब्ल्यूबीसी भी कहा जाता है। डब्ल्यूबीसी का पूरा नाम वाइट ब्लड सेल्स होता है। डीएलसी डिफरेंशियल ल्यूकोसाइट्स काउंट, इनमें आने वाले पैरामीटर्स जैसे polymorphs, lymphocytes, eosinophils, monocytes, basophils, ये सभी पैरामीटर्स डीएलसी में आते हैं। Platelets count, PCV packed cell volume, RBCs count यानी red blood cells count, MCV mean corpuscular volume, MCH mean corpuscular haemoglobin, MCHC mean corpuscular haemoglobin concentration, RDW red cell distribution width, ये सभी पैरामीटर्स CBC यानी Complete Blood Count Test में आते हैं।
अब आइए जानते हैं इन पैरामीटर्स की नॉर्मल रेंज क्या होती है। एच बी हीमोग्लोबिन, इसकी नॉर्मल रेंज मेल्स में 13.5 से 18.0 ग्राम पर डेसीलीटर के बीच में होती है। फीमेल्स में 11.5 से 16.5 ग्राम पर डेसीलीटर के बीच में होती है। न्यू बॉर्न बेबी में 15.0 से 24.0 ग्राम पर डेसीलीटर के बीच में होती है। 1 से 23 मंथ के बेबी में 10.5 से 14.0 ग्राम पर डेसीलीटर के बीच में होती है। 2 से 9 इयर्स में 11.5 से 14.5 ग्राम पर डेसीलीटर के बीच में होती है। TLC total leucocytes count, इसे डब्ल्यूबीसी वाइट ब्लड सेल्स भी कहते हैं। न्यू बॉर्न बेबी में इसकी नॉर्मल रेंज 9100 से 34,000 के बीच में होती है। 1 से 23 मंथ के बेबी में 6000 से 14,000 के बीच में होता है। 2 से 9 इयर्स में 4000 से 12,000 के बीच में होता है। 9 इयर्स से एबव में 4000 से 11,000 के बीच में इसकी नॉर्मल रेंज होती है। DLC differential leucocytes count test, इनमें आने वाले पैरामीटर्स की नॉर्मल रेंज नंबर 1 पॉलीमॉर्फस, इसकी नॉर्मल रेंज 40 से 75% के बीच में होती है। लिम्फोसाइट्स, इसकी नॉर्मल रेंज 20 से 45% के बीच में होती है। इओसिनोफिल्स, इसकी नॉर्मल रेंज 01 से 06% के बीच में होती है। मोनोसाइट्स, इसकी नॉर्मल रेंज 02 से 08% के बीच में होती है। बेसोफिल्स, इसकी नॉर्मल रेंज 0 से 01% के बीच में होती है। प्लेटलेट्स काउंट, इसकी नॉर्मल रेंज 1.50 लैक्स से 4.50 लैक्स के बीच में होती है। पीसीवी पैक्ड सेल वॉल्यूम, इसकी नॉर्मल रेंज 36 से 48% के बीच में होती है। आरबीसीज काउंट यानी red blood cells count test, इसकी नॉर्मल रेंज 4.5 से 5.5 के बीच में होती है। एमसीवी मीन कॉर्पस्कुलर वॉल्यूम, इसकी नॉर्मल रेंज 80 से 96 पिकोग्राम्स होती है। एमसीएच यानी मीन कॉर्पस्कुलर हीमोग्लोबिन, इसकी नॉर्मल रेंज 28 से 32 एफएल होती है। MCHC mean corpuscular haemoglobin concentration, इसकी नॉर्मल रेंज 32 से 38 ग्राम पर डेसीलीटर के बीच में होती है। RDW red cell distribution width, इसकी नॉर्मल रेंज 10 से 16.5 एफएल के बीच में होती है। नंबर 5 CBC Test यानी Complete Blood Count Test कैसे होता है। इस टेस्ट के लिए ब्लड सैंपल की आवश्यकता होती है जो पेशेंट के वेन से लिया जाता है। इस टेस्ट को करवाने के लिए किसी खास प्रिकॉशन की आवश्यकता नहीं होती है। इस टेस्ट को आप अपनी सुविधा के अनुसार कभी भी करवा सकते हैं।
नंबर सिक्स, CBC Test की रिपोर्ट आने में कितना वक्त लगता है? CBC Test यानी Complete Blood Count Test की रिपोर्टिंग सेम डे में ही हो जाती है। अब आइए जानते हैं CBC Test का प्राइस क्या होता है। Number seven, price of complete blood count test. Complete blood count test का प्राइस थ्री हंड्रेड रुपीज़ से फाइव हंड्रेड रुपीज़ के बीच में होता है। सो फ्रेंड्स, आज हमने जाना CBC Test KYA HOTA HAI, ये टेस्ट क्यों कराया जाता है, इसमें कौन-कौन से टेस्ट आते हैं, रिपोर्ट आने में कितना वक्त लगता है और प्राइस क्या होता है। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thanks for watching this video.